नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका आप सभी का अपने चैनल swadist recipe में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर दे मेरे सभी नई और आसान रेसिपीज़ को देखने के लिए। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ राजस्थान के Pushkar के स्पेशल rabdi malpua की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। कुछ टिप्स और ट्रिक आपको फॉलो करने हैं जिससे कि मालपुआ जो है बहुत ही अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड्स, rabdi malpua को बनाने के लिए सबसे पहले rabri बनाते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक लीटर मिल्क, जो मैंने ऑलरेडी बॉईल कर लिया था, और इसको मैं एक पैन में डाल रही हूँ। मो, मोटे तले का पैन लें, उस पैन में इस दूध को डाल दें। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। मीडियम फ्लेम पे इसे स्टर करते हुए हमें इसे rabri बनाकर तैयार करना है। इस दूध का ये वन फोर्थ पार्ट बच जाना चाहिए, बचना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि दूध में अच्छा उबाल आ गया है। अभी हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पे अच्छे से स्टर करते हुए हम इसका rabri तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि दूध हम हमने एक लीटर लिया था, उसका वन फोर्थ पार्ट बचा है। बहुत ही अच्छी हमारी rabri बनकर तैयार है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि गरम-गरम rabri में हमें मालपुए नहीं बनाने हैं। फर्स्ट ट्रिक ये है कि आपको rabri को बहुत ही अच्छे से ठंडा करना है, उसके बाद हम मालपुए का बैटर तैयार करेंगे। तो आपका फर्स्ट ट्रिक ये हो गया कि आपको rabdi malpua बनाने के लिए rabri को बनाकर उसे अच्छे से ठंडा करना होगा। मैंने दो घंटे तक फ्रिज में इस rabri को रख दिया था। rabri बहुत ही अच्छे से ठंडी हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी rabri बनी है। अब जो दूसरा ट्रिक है वो है कि हमें rabri को मिक्सर ग्राइंडर में उसको ग्राइंड नहीं करना है, मिक्स नहीं करना है, या फिर स्पून से भी अगर आप मिक्स कर रहे हैं ना तो उसमें जो दाने होते हैं rabri के, दानेदार जो rabri होती है वो होने चाहिए, उससे मालपुआ का टेस्ट अच्छा आएगा। तो हमें मिक्स नहीं करना है, इसका पतला बिल्कुल नहीं इसको करना है। अभी मैं बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लूँगी, उसमें इस rabri को डाल दूँगी। हमने rabri को फ्रीजर में रख दिया था तो पूरा फ्रीज हो गया था ये, इसके कारण थोड़ा सा स्पून के हेल्प से मिक्स कर लेंगे ताकि अपने नॉर्मल फॉर्म में आ जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप आटा। तो आप मैदे का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा इसे हेल्दी बना रही हूँ, इसके कारण से मैं यहाँ पे गेहूँ का आटा यूज़ कर रही हूँ। आप मैदा का भी यूज कर सकते हैं या फिर आ, हाफ कप मैदा और हाफ कप गेहूँ का आटा का भी यूज कर सकते हैं। अब आटे को डालने के बाद हम एक स्पून की हेल्प से rabri के साथ इस आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे। और देखिए अभी rabri थोड़ी सी कम पड़ गई है, तो आप क्या कीजिएगा ना, इसमें दूध डालिएगा। पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है और बिल्कुल ठंडा दूध, नॉर्मल टेम्परेचर पे इसमें दूध डालना है, जो ठंडा दूध होता है, तभी हमारा बैटर अच्छा बनेगा। अभी आप चाहें तो अपने हाथ को साफ़ करके हाथ से भी इसे अच्छे से फेंटें, क्योंकि मालपुआ जितने ही अच्छे से आप फेंटेंगे ना उतने ही सॉफ्ट, उतने ही अच्छे बनेंगे।
तो फ्रेंड्स, बहुत ही फटाफट से हमें इसे पाँच दस मिनट तक अच्छे से एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। और ये देखिए मैंने इसे फेंट लिया है। जितना देर आप इसे फेंटेंगे मालपुए को उतना ही अच्छा ये बनेगा। तो अभी थोड़ा बैटर ठीक लग रहा है, इसमें मैं हाफ़ कप ठंडा मिल्क और डाल रही हूँ दूध, और इसको डालने के बाद हम इसे मिक्स कर देंगे। और आपको एक चीज़ मैं दिखा रही हूँ कि आपको इस बैटर में गुठलियाँ दिख रही होंगी, लेकिन ये आटे की गुठलियाँ नहीं है, ये है rabri. जो दानेदार rabri हमने बनाकर तैयार की थी ना, इसी से मालपुए का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत पोरिंग भी नहीं है, बहुत थिक भी नहीं है। अब हम इसे कवर कर कर रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, ताकि आटा और rabri दूध के साथ अच्छे से फूल जाए। जितना अच्छा ये फूलेगा, जितना आप इसे टाइम देंगे, उतना ही हमारा मालपुआ वो अच्छा बनेगा। फ्रेंड्स, अब हम इस बैटर को कवर कर साइड में रख देंगे। अब हम चाशनी तैयार करेंगे चीनी की। तो इसके लिए हमें लेना है एक कप चीनी, और जिस कप से हम चीनी लेंगे ना, उसी कप से हमें सेम मेज़रमेंट में पानी भी ऐड करना है। तो अगर चीनी और पानी का क्वांटिटी सेम रहेगा, मेज़रमेंट सेम रहेगा, तो चाशनी बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पे चीनी और पानी को अच्छे से डिजॉल्व होने देंगे। इसे स्टर करते रहेंगे। जब चीनी और पानी अच्छे से घुल जाए और उस शुगर सिरप में वो बॉयल आ जाए, तब हम इसमें डाल देंगे दो कूटी हुई इलायची। इससे इसका मालपुए का जो फ्लेवर है ना, बहुत ही अच्छा आता है। साथ में ही डाल देंगे कुछ केसर के धागे कलर अच्छा देने के लिए। आपको अगर नहीं डालना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चाशनी अभी बिल्कुल तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं केसर का भी कितना प्यारा रंग आया है इसमें। अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। थोड़ी सी चाशनी को हम इस स्पून पे लेंगे, बड़े वाले स्पून पे। उसके बाद अपने हाथों से इस तरह दोनों उंगलियों के बीच में टच करेंगे तो ये देखिए बिल्कुल गाढ़ी और चिपचिपी लगेगी। कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, गाढ़ी चिपचिपी चाशनी बनानी है। अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। अब मालपुए को फ्राई करने के लिए हमें एक पैन में घी को गर्म करना है। बिल्कुल शुद्ध घी में बनाएंगे, इसका टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। आप तेल में भी इसे बना सकते हैं। तो मैंने घी डाल दिया है। अब हम मालपुए के बैटर को फिर से चेक कर लेते हैं और उसे एक बार अच्छे से फेंट देते हैं एक से दो मिनट तक। बहुत ही अच्छा हमारा बैटर बनकर तैयार है। अब मालपुए बनाने का अगला ट्रिक जो है वो है कि आपको घी या फिर ऑयल को जिसमें भी आप इसे तल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। मीडियम गर्म होना चाहिए, नहीं तो मालपुए ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो अभी मीडियम गर्म है, थोड़ा सा ड्रॉप डाल के मैंने देखा है मालपुए का बैटर का, तो ये अच्छा गर्म हो गया है, मीडियम गर्म है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे मालपुए को डालते समय। अब आप जिस भी साइज़ के मालपुए बनाने चाहते हैं आप बना सकते हैं और जितना आपके पैन में आए उतना आप डाल दें।
अब जो अगली ट्रिक है तो ये है कि आपको फॉलो करना है इस बात को कि मालपुए को डालने के तुरंत बाद आपको उसे नहीं पलटना है। उसे एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे एक साइड से पकने देना है। जैसे मैंने इसे एक साइड से अच्छे से पका लिया है, फिर हम दूसरे साइड से इसे सावधानी से पलटेंगे। इस तरह से दोनों साइड से पलटकर हम मालपुए को अच्छे से पका लेंगे। हमारे जो मालपुए हैं बहुत ही अच्छे से तल रहे हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आया है और हमें इसे बहुत ही अच्छा पकाना है। अब ये देखिए मालपुआ दोनों साइड से अच्छे से तल गया है, तो एक चिमटे के हेल्प से हम इसे निकालेंगे ताकि इसका ऑयल अच्छे से, जो घी हमने डाला है वो अच्छे से इसके अंदर से निकल जाए। और सेम प्रोसेस से बचे हुए मालपुए को भी हम फ्राई कर लेंगे। अब जो हमारे मालपुए हमने बनाकर तैयार किए थे ना, तो उसका अगला ट्रिक ये है कि उसको निकाल कर प्लेट में ठंडा नहीं करना है, हमें घी में से निकालना है तलकर और तुरंत हमें शुगर सिरप में डाल देना है। शुगर सिरप भी जो है बिल्कुल ठंडी नहीं होनी चाहिए, गुनगुनी होनी चाहिए ताकि मालपुए शुगर सिरप को अपने अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही रसीले, जूसी, सॉफ्ट, टेस्टी मालपुए बनकर तैयार हैं rabri के। राजस्थान की ये famous rabdi malpua जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। आप अभी सावन का महीना चल रहा है तो आप इसमें बना सकते हैं और भगवान शिव को भोग लगा सकते हैं या फिर किसी भी फेस्टिवल में आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं फैमिली के साथ। मैं इसे गार्निश कर रही हूँ थोड़ा सा आलमंड्स और काजू से, इससे इसका लुक देखने में अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स मैं अभी आपको इसे कट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना जूसी, कितना सॉफ्ट बना है कि स्पून की हेल्प से ये आसानी से कट जा रहा है और अंदर तक इसमें पूरा रस भरा हुआ है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने घर में ट्राई कीजिएगा और अपने कमेंट्स में साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कैसी लगी आपको मेरी ये rabri के मालपुए की रेसिपी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।